ओम नमस्षिवाई पती वशिकरण के लिए आज मैं आपके लिए लेकर रहे हूँ एक ऐसा अचूक वशिकरण मंत्र जो आपके पती को आपके वश में करतेगा ये उन अडियल पतीयों के लिए है जो कभी किसी का कहना नहीं मानते और बस अपनी चलाते हैं तो इस प्रियोक से आप अपने पती को शन भर में अपने समी प्ला सकते हैं या फिर अगर घर में मनमुटाव हो किसी भी तरह का कलेश हो तो भी इसका प्रियोक कर सकते हैं आपको बस करना इतना है कि भोज पत्र के उपर इसको अनार की कलम से लाल शाही से इस यंत्र को बनाईए और अपने बैड में अपने तकिये में या फिर कहीं भी ऐसी जिगे बैड की जहाँ पर आप इसको छुपा सके छुपा दीजिये इसके बाद 11 दिनों के भीतर भीतर आपके पती जो है आपके गुलाम बन के रह जाएंगे ये उन अरियल पतियों के लिए है जो कभी किसी का कहना नहीं मांते मार पीट करते हों गाली गलौज करते हों उनके लिए है ये अगर किसी को भी अपने दबाव में लाना हो किसी को अपने अंडर करना हो तब आप ये कीजेगा इस यंत्र को तक्ये में छुपा दीजिए या फिर बैठ के नीचे रख दीजिए या फिर कहीं पर भी छुपाईए लेकिन आप जहां पर सोते हो रात को वहाँ पर इसको छुपाना है इसके बाद आपको हफते भी तर इसका असर दिख जाएगा पती चाहिए कितना ही पत्थर दिल क्यों न हो वो भी इस प्रियोग से पिगलेगा अगर किसी भी तरह की जानकारी चाहिए तो मुझे कॉल कर सकते हैं इस प्रियोग को बुद्वार को कीजिए बुद्वार की रातरी को इस प्रियोग को आप कर सकते हैं और अगर पूर्णिवा में करे तो ज़्यादा बहतर रहेगा या तो बुद्वार को कीजिए या फिर पूर्णिवा में कीजिए या फिर किसी ऐसे मुहुरत में कीजिएगा जब होली दिवाली हो या फिर कोई ग्रहन लगा हो इसमें इसका जो प्रभाव है वो दस्कुना जादा बढ़ जाएगा तो आप किसी भी तरह की परिशानी किर्में जो कॉल कर सकते हैं या फिर फोर सोल अबच्चिस पर धर्ने बादा